Hello student, myself Vinod Chaudhary, CLC Sikar. जैसा आपको पेपर देके आए हैं STSE का, उम्मीद करता हूँ काफ़ी अच्छा रहा होगा। पेपर का लेवल भी अच्छा था, ज़्यादा नहीं अपन इसको एक्सप्लेन करते हुए देखते हैं सॉल्यूशन पे कि फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है डिस्प्लेसमेंट कैन बी। तो अच्छे से मोशन के अंदर अपन पढ़ते हैं कि डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो डिस्टेंस के इक्वल हो सकता है। जब भी आपके पास जैसे पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, कोई भी ऑब्जेक्ट है आपके पास, पॉइंट ए से बी की तरफ मूव कर रहा है, अगर वो स्ट्रेट पाथ के अलोंग मूव कर रहा है तो वहां पर डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस दोनों क्या होती है, इक्वल होती है। डिस्प्लेसमेंट के बारे में जानते हैं, इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट के बीच का जो मिनिमम डिस्टेंस होता है उस चीज को अपन डिस्प्लेसमेंट के नाम से जानते हैं। वो कभी भी डिस्टेंस से छोटा नहीं हो सकता। डिस्टेंस क्या होती है, पाथ लेंथ होती है। कभी भी वो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट का कंपैरिजन कभी भी करवाए पेपर के अंदर तो अपन अच्छे से इसको डिटेल में देखते हैं कि डिस्प्लेसमेंट कैन बी वो जीरो हो सकता है जहां पे रोटेशनल की बात होती है या सर्कुलर मोशन की बात होती है। ऑब्जेक्ट ए पॉइंट से वापस ए पॉइंट तक अगर आ जाता है तो इस दौरान उसका इनिशियल पॉइंट भी ये और उसका फाइनल पॉइंट भी ये, तो इस दौरान जीरो हो सकता है डिस्प्लेसमेंट। उसके बाद देखें नेगेटिव, तो डिस्प्लेसमेंट के बारे में जानते हैं कि that is vector physical quantity, direction का इसमें रोल होगा। कोई भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस के अंदर कोई भी अपन इनिशियल पॉइंट किसी के रिस्पेक्ट तो मानेंगे। यहां पर अगर चलते हैं तो अपन बेसिकली पॉजिटिव काउंट करते हैं, यहाँ पे चलते हैं तो इस डायरेक्शन को आप नेगेटिव काउंट करते हैं, यानी इस डायरेक्शन में चलोगे डिस्प्लेसमेंट पॉजिटिव आ जाएगा, यहाँ चलोगे नेगेटिव आ जाएगा, क्योंकि that is vector physical quantity, तो नेगेटिव भी हो सकता है। पॉजिटिव की बात करें तो किसी भी पॉइंट से चल करके यहाँ पे आए तो ये डिस्प्लेसमेंट क्या है, पॉजिटिव है, इस डायरेक्शन के अंदर अगर चले तो। बात की जाए कि जीरो भी हो रहा है, नेगेटिव भी हो रहा है, पॉजिटिव भी हो रहा है, और इसका मतलब ऑल ऑफ दिस कि आपका आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा। डिस्प्लेसमेंट कैन बी जीरो, नेगेटिव और पॉजिटिव, ऑल सभी कंडीशन लागू हो रही है। नेक्स्ट कंडीशन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ कि ओडोमीटर किस भौतिक राशि को मापता है। ओडोमीटर जो है वो कौन सी भौतिक राशि को मापता है, तो इसके बारे में भी अपन अच्छे से जानते हैं कि ओडोमीटर कौन सी भौतिक राशि को मेजर करेगा। ऐसा इंस्ट्रूमेंट जो डिस्टेंस को मेजर करता है, गाड़ियों के अंदर लगा रहता है, जैसे जैसे अपन ट्रेवल कर रहे होते हैं उसके अंदर किलोमीटर या मीटर की फॉर्म के अंदर ये लगा रहता है, यानी डिस्टेंस को मेजर करने वाला इंस्ट्रूमेंट क्या है, ओडोमीटर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर चर्चा करें कि त्वरण का मात्रक क्या होता है, त्वरण का मात्रक क्या होता है, बेसिकली जानते हैं A equal V by T, A equal V by T general form के अंदर लिखते हैं। तो वेलोसिटी का क्या होता है, मीटर पर सेकंड, और एक टाइम और है, यानी क्या बन जाएगा अपने पास, मीटर पर सेकंड स्क्वायर, क्या बन जाएगा, metre per second square, third answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि विस्थापन और दूरी में सही संबंध क्या है, correct relation between displacement and distance. थोड़ी देर पहले चर्चा कर रहे थे for a moving particle distance और डिस्प्लेसमेंट दोनों इक्वल हो सकते हैं अगर मैं स्ट्रेट लाइन के या स्ट्रेट पाथ के अलोंग मूव कर रहा हूं। अगर बात की जाए कि यहां पॉइंट ए से चले हैं वापस ए पॉइंट पे आ गए हैं, तो इस दौरान आपकी डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू क्या होगी, जीरो। लेकिन डिस्टेंस की वैल्यू जीरो नहीं होगी क्योंकि that is defined with path length, that is path length. तो यहां पर अपने में करेक्ट देखना है तो पहला देखें डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस दोनों के बीच रिलेशन दिया हुआ है कि डिस्प्लेसमेंट ग्रेटर देन डिस्टेंस। क्या ऐसा पॉसिबल है? ऐसा कभी पॉसिबल नहीं होता। डिस्प्लेसमेंट कभी डिस्टेंस से ज्यादा हो ही नहीं सकता। सेकंड, डिस्प्लेसमेंट का स्क्वायर, और ऐसी कोई कंडीशन वहां पर लागू नहीं होती जब मोशन पढ़ते हैं अपन। इसके अंदर देखा जाए कि फोर्थ ऑप्शन को गौर से देखिए कि एक पार्टिकल मूव कर रहा है, उसके लिए डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट इक्वल हो सकता है स्ट्रेट पाथ के अलोंग अगर मूव कर रहा है। दूसरा, डिस्प्लेसमेंट है वो डिस्टेंस से कम भी हो सकता है, यहां से चल करके यहां पे आया, डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, ये इतना हुआ, जबकि डिस्टेंस कितनी, इतनी, यानी डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस दोनों इक्वल भी हो सकते हैं, लेकिन डिस्टेंस हमेशा ज्यादा रहेगा। अगर इक्वल नहीं है तो डिस्टेंस वहां पर हमेशा ज्यादा रहेगा डिस्प्लेसमेंट से। आपके करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करें कि किसी the initial velocity of a particle is 10 meter per second, it is moving with an acceleration of 4 meter per second square. The final velocity will be the particle after 2 second is, तो कैसे कैलकुलेट करेंगे अपन जानते हैं Newton's law of motion and equation of motion. First equation किससे डील करती है, v equal u plus A T से डील करती है। साफ साफ कह रखा है अपने क्वेश्चन के अंदर कि एसेलरेशन जो है उसकी वैल्यू चेंज नहीं होगी, एसेलरेशन यूनिफॉर्म है, और एसेलरेशन यूनिफॉर्म है तो आप अप्लाई कर देंगे इक्वेशन ऑफ मोशन। यहाँ पर u की वैल्यू इनिशियल वेलोसिटी कितनी दे रखी है आपको, 10 मीटर पर सेकंड दे रखी है। क्या दे रखी है, 10 मीटर पर सेकंड प्लस एसेलरेशन कितना दे रखा है, 4 मीटर पर सेकंड स्क्वायर दे रखा है। और कितने टाइम बाद की चर्चा कर रहा है कि 2 सेकंड जब उसको चलते हुए हो जाते हैं तो इस दौरान उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, तो यहां से आपके पास सोल्व होकर के वेलोसिटी 2 सेकंड के बाद कितनी आ जाएगी, तो 10 प्लस 4 इंटू टू एट, यानी आपके पास हो जाएगा 18 मीटर पर सेकंड। क्या, क्या हो जाएगा, 18 मीटर पर सेकंड। करेक्ट आंसर कौन सा, फर्स्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो 4 न्यूटन एवं आपको दे रखा है two forces of 4 newton and 3 newton are acting on the same object in, in opposite direction. The resultant force on the particle will be, ऐसा क्वेश्चन है। अभी देखते हैं क्वेश्चन को, क्वेश्चन किसके साथ डील कर रहा है कि यहाँ पर प्लेन है, प्लेन के अंदर एक ऑब्जेक्ट रखा है, ये रहा एम मास का ऑब्जेक्ट। एक फोर्स लग रहा है यहाँ पे 4 न्यूटन का, एक फोर्स लग रहा है यहाँ पे 3 न्यूटन का। इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कि दो फोर्स हैं 4 न्यूटन और 3 न्यूटन, दोनों अपोजिट डायरेक्शन के अंदर है, मेन उनके बीच एंगल कितना है 180 डिग्री, कितना 180 डिग्री एंगल है। इस दौरान रिजल्टेंट जो आएगा, रिजल्टेंट अपन जानते हैं दो कोई भी वेक्टर हो किसके अकॉर्डिंग डिफाइन करेंगे कि A square plus B square plus two A B cos theta, जहां पर थीटा किसके बीच एंगल होता है दोनों वेक्टर के बीच। इससे भी आंसर आ जाएगा डायरेक्ट, हमें पता है इधर 4 न्यूटन इधर 3 न्यूटन, रिजल्टेंट कहाँ पे आएगा इस डायरेक्शन के अंदर आएगा, और कितना आएगा सोल्व होकर के 1 न्यूटन आएगा। ये आंसर हो जाएगा अपने पास थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ देखें, ये तो हो गया, 6 भी हो गया। Next question, when a force is applied on object, तो कोई भी ऑब्जेक्ट हो इस दुनिया में उसके साथ फोर्स क्या क्या कर सकता है। ये कोई भी ऑब्जेक्ट है मास का, इसके साथ अगर एफ फोर्स अपन लगाते हैं तो ये क्या क्या रोल प्ले कर सकता है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या कह रहा है, can change its state of motion, तो कोई चलता हुआ ऑब्जेक्ट है उसके सामने से फोर्स लगाइए तो कंडीशन हो सकती है कि वो चलता हुआ रुक जाएगा, यानी आपके पास कैन चेंज इट्स स्टेट, जो पहले मूवमेंट में था वो अब किसके अंदर आ जाएगा, रेस्ट के अंदर आ जाएगा। फर्स्ट ऑप्शन सही है। सेकंड ऑप्शन को देखें, can changes its direction of motion, सामने से कोई ऑब्जेक्ट आ रहा है उस पर इतना फोर्स लगाएं कि वो वापस भी चल जाए, तो ऐसी कंडीशन पॉसिबल है, यानी दूसरा ऑप्शन भी हो सकता है। Third, can changes its shape, तो कोई भी ऑब्जेक्ट है इस पे एफ फोर्स ऊपर प्रेशर के रूप में लगाइए, इसकी स्ट्रक्चर भी चेंज होगी, यानी आपके पास तीनों जो ऑप्शन है फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों सही है, यानी आंसर क्या हो जाएगा all of this. Next question पे देखें, unit of universal gravitational constant G क्या हो जाएगा, देखते हैं तो अपन कहीं पे पढ़ते हैं कि ग्रेविटेशनल फोर्स जो होता है किसके इक्वल होता है, G M one M two by R square. जब दो पार्टिकल हो, पहले का मास एम वन दूसरे का मास एम टू, आर डिस्टेंस पे सेपरेट हो, इस दौरान लगने वाले फोर्स को अपन कुछ ऐसे लिखते हैं। यहां से यूनिट जी की पूछ रहा है तो जी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, जी इक्वल हो जाएगा F into R square upon क्या हो जाएगा M one into M two. यहां से डिफाइन हो जाएगा कि फोर्स को न्यूटन में मेजर किया जाएगा, डिस्टेंस को मीटर, मीटर स्क्वायर बन जाएगा, अपॉन केजी इंटू केजी क्या बन जाएगा, केजी स्क्वायर बन जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, न्यूटन मीटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर। थर्ड ऑप्शन आपके पास एक्यूरेट है। नेक्स्ट देखें, if the distance between two masses is double then the gravitational force between them will be. इसी तरीके की बातें चल रही है कि जैसे ये मास लिया आपने पहला m1, ये दूसरा m2, दोनों के बीच डिस्टेंस कितनी ली है, r ली है, इस दौरान लगने वाला फोर्स कितना हो जाएगा, G M one M two by R square हो जाएगा। इसको अपन नाम दे देते हैं कि ये पुराना फोर्स है, ये ओल्ड फोर्स है, इसको इक्वेशन फर्स्ट दे दिया गया।
अब देखें क्वेश्चन की लैंग्वेज के अकॉर्डिंग कि if the distance between two masses is double, distance को डबल कर दिया गया है तो इस पुराने फोर्स पे कितना इफेक्ट होगा देखने को मिलेगा। तो ये देखें, ये m1 रहा, ये m2 रहा, जो r हुआ करता था वो अब क्या बन गया, 2r बन गया। इस दौरान लगने वाला फोर्स कितना हो जाएगा, तो फोर्स नया F न्यू की अगर चर्चा करें तो G m1 m2 distance की जगह क्या है, 2r है, इसका स्क्वायर, तो कितना बन जाएगा F new equal G M one M two by, क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं, R square into one by four. ये क्या है, ये तो पुराना फोर्स है और पुराने फोर्स में किसका डिवाइड हो रहा है, फोर का डिवाइड हो रहा है, यानी आपका आंसर हो जाएगा कि नया जो फोर्स है वो पुराने फोर्स के कंपैरिजन में क्या हो जाएगा, वन बाई फोर्थ हो जाएगा, यानी आंसर हो जाएगा थर्ड, वन फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर चर्चा करें कि if the weight of a person on the earth surface is 60 newton then his weight on the moon will be. Weight से रिलेटेड बातें हो रही हैं, जहां पर टाइप्स ऑफ फोर्स पढ़ा जाता है, जहां पे टाइप्स ऑफ फोर्स पढ़ा जाता है वहां पर अपन जो इंडिकेट करते हैं कि वेट फोर्स, किसकी बात करते हैं, वेट फोर्स की बात करते हैं, जो किसको रिप्रेजेंट करवाते हैं, डब्ल्यू से। इसकी वैल्यू क्या होती है, कोई भी एम बॉडी, कोई भी बॉडी है जिसका मास है में ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कितना लेते हैं, जी लेते हैं, उसे जब इंटू करवाते हैं तो ये फोर्स जो होता है एम जी, इसको अपन क्या कहते हैं, वेट फोर्स कहते हैं। मून की बात कर रहा है क्वेश्चन और किसकी बात कर रहा है, अर्थ की बात कर रहा है। अर्थ पे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट जी लेते हैं और मून पे कितना लेते हैं, जी बाई सिक्स लेते हैं। यानी जब अर्थ पे थे तो कोई भी ऑब्जेक्ट था उसका वेट कितना था, 60 न्यूटन था। वो कैसे आया होगा, वो एम इंटू जी से आया होगा। जब इसको मून पे ले जाएंगे तो वहां पे जी क्या बन जाएगा, जी बाई सिक्स बन जाएगा, यानी वेट भी क्या हो जाएगा, सिक्स से डिवाइड हो जाएगा और आपके पास आंसर कितना आ जाएगा, टेन आ जाएगा। कितना, टेन, आंसर हो जाएगा आपके पास फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन की चर्चा करें कि correct relation between force, displacement and work. तो जानते हैं वर्क जो होता है, काम जो होता है, वर्क को रिप्रेजेंट करते हैं कि F dot D S, F dot D S या फिर एस, कि फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट जो होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, रिप्रेजेंट करता है किए गए काम को। जैसे अगर एग्जैक्ट रिप्रेजेंटेशन देखा जाए तो क्या होता है, F vector dot D S vector, लेकिन इतना डिटेल में नहीं लेके जा रहा, वो केवल और केवल आपसे फॉर्मूला पूछना चाह रहा है, आपका आंसर हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, magnitude of total energy of an object falling freely towards the earth. ये रही अर्थ सरफेस, कोई भी ऑब्जेक्ट है फ्रीली गिर रहा है, कोई भी ऑब्जेक्ट के पास दो एनर्जी हो सकती है। टोटल एनर्जी की अगर बात करें तो वो या तो kinetic energy plus potential energy के रूप में रहती है, लेकिन क्वेश्चन की लैंग्वेज अगर पकड़ोगे तो यहाँ पे टोटल एनर्जी का क्वेश्चन है। Total energy increases, decreases, remain unchange, none of this. तो एनर्जी कंजर्वेशन लॉ पढ़ते हैं, वहां पे कहते हैं किसी भी ऑब्जेक्ट से रिलेटेड जो एनर्जी, टोटल एनर्जी होती है वो हमेशा क्या रहती है, कंजर्व रहती है, वो चेंज नहीं होगी। तो आंसर क्या हो जाएगा, रिमेन अनचेंज। आगे की बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की If the velocity of an object is double then what will be the kinetic energy of the object? तो काइनेटिक एनर्जी से रिलेटेड जब भी क्वेश्चन है तो काइनेटिक एनर्जी को जानते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट है उसकी काइनेटिक एनर्जी कितनी होगी, हाफ एम वी स्क्वायर, जहां पे एम क्या है मास, वी क्या है वेलोसिटी। ये इनिशियल कंडीशन मान लेते हैं जब किसी ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी we रही होगी। अब क्या किया जा रहा है, नई काइनेटिक एनर्जी की बात कर रहा है कि कितनी हो जाएगी बताइए, कब, जब उसकी वेलोसिटी को क्या कर दिया जाए, डबल कर दिया जाए। ऐसा जब करेंगे तो क्या इसको लिखा जा सकता है half M V square into four. ये तो क्या है, पुरानी काइनेटिक एनर्जी है। पुरानी काइनेटिक एनर्जी किससे मल्टीपल हो रही है, फोर से मल्टीपल हो रही है। आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, four time increases. Next question के साथ देखें, If an object of mass m is located at a height h from the earth, then the value its potential energy will be. तो कोई भी रेफरेंस लेते हैं, ये रहा रेफरेंस एक्सिस, यहां पर कोई भी ऑब्जेक्ट पड़ा हुआ है जिसका मास m है, रेफरेंस पे ही है, तो इसकी पोटेंशियल एनर्जी अपन काउंट करते हैं जीरो। इसको अगर ऊपर की ओर लेके जाया जा रहा है तो यहाँ पे विद द डायरेक्शन की अगर बात करेंगे तो h हाइट पे जब लेकर के जाएंगे तो यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, m into G into plus का h यहाँ पे काउंट करते हैं और आंसर आ जाता है एम जी एच। नीचे की तरफ जब लेकर के जाएंगे तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, अब रेफरेंस से नीचे लेके जा रहे हैं तो इस लेवल पर पोटेंशियल एनर्जी अपन लिखेंगे m into G into displacement कितना काउंट करेंगे, माइनस एस। तो इस लेवल पे तो हो जाएगी माइनस एम जी एच और इस लेवल पे कितनी हो जाएगी, प्लस एम जी एच। क्वेश्चन क्या कह रहा है देख लें कि if an object of mass m is located at a height h from the earth surface, यहाँ इस अर्थ सरफेस से एच हाइट पर है, यहाँ पर बताइए पोटेंशियल एनर्जी कितनी है, तो एम जी एच, यानी आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, the lens formula is, direct optics के अंदर आप जहां पे लेंस के साथ डील करते हैं वहां पे बताते हैं कि लेंस फॉर्मूला जो है one by F equal one by V minus one by U होता है, जहां पे एफ क्या होती है, फोकल लेंथ होती है, वी क्या होता है, distance of an object from, sorry जब यहाँ पे इमेज की अपन बात करेंगे, कोई भी लेंस ले लिया, जैसे ये लेंस है, ऑप्टिकल पॉइंट हो गया, यहाँ पे रखा है आपने ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट जिस डिस्टेंस पे होता है उसको यू से रिप्रेजेंट करते हैं। इमेज मान लेते हैं यहाँ पे इमेज बनी होगी, तो ऑप्टिकल पॉइंट और इमेज के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं, वी से, और ऑब्जेक्ट और ऑप्टिकल पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करते हैं यू से। आपका एग्जैक्ट आंसर क्या हो जाएगा, one by F equal one by V minus one by U, second option. Next देखें, correct relation between radius of curvature capital R and focal length small f for a spherical mirror. Spherical mirror की बात करें, ये रहा स्फेरिकल मिरर, कॉनकेव या कॉन्वेक्स, यहाँ पे दोनों में से कोई भी हो, इसमें जो रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है अच्छे से जानते हैं कि कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट होता है। ये जो स्मॉल एफ और कैपिटल आर की बात कर रहा है, इन दोनों में रिलेशन अपन पढ़ते हैं कि रेडियस ऑफ कर्वेचर होता है वो two times of focal length होता है, आर इक्वल टू एफ, जो कौन सा मैच कर रहा है, फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट देखें, A man is standing 2 meter away from a plane mirror, the distance between the man and its image. ये प्लेन मिरर की बात कर रहा है, ये प्लेन मिरर रहा है, हर सरफेस पे कहीं ना कहीं रखा हुआ है। इसके सामने यहाँ पर कोई भी ऑब्जेक्ट जो कितने डिस्टेंस पर है, 2 मीटर की डिस्टेंस पे है, तो इमेज कहाँ बनेगा? प्लेन मिरर की प्रॉपर्टी होती, जितने डिस्टेंस पे होता है ऑब्जेक्ट उतनी ही डिस्टेंस पे ये क्या बनाएगा, यानी 2 मीटर पे ऑब्जेक्ट है तो 2 मीटर पर ही क्या बनेगी, इसकी इमेज आपको देखने को मिलेगी। जितनी हाइट का होता है ऑब्जेक्ट उतनी ही हाइट का क्या बनेगा, यहाँ पर इमेज आपको देखने को मिलेगा। क्वेश्चन क्या कह रहा है, डिस्टेंस किसके बीच, in metre will be distance between the man and its image, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस पूछ रहा है, तो टू प्लस टू क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा। नेक्स्ट देखें, if length of a resistance wire is doubled and its cross sectional area is half, then the resistivity would, तो कितना चेंज हो जाएगा रेजिस्टिविटी, यानी रो के बारे में पूछ रहा है और रेजिस्टिविटी के बारे में जानते हैं कि कोई भी ऑब्जेक्ट हो उसकी रेजिस्टिविटी हमेशा और हमेशा किस पे डिपेंड करती है, टेम्परेचर वगैरह पे डिपेंड करती है। लेंथ वगैरह आप कितनी भी चेंज कीजिए ये अपने आप में कांस्टेंट वैल्यू होती है किसी भी कंडक्टर के लिए, किसी भी वायर के लिए। जैसे ही वायर का मटेरियल नहीं बदलता, उसका मैटर नहीं बदलता, तब तक रेजिस्टिविटी कांस्टेंट रहती है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, रिमेन अनचेंज। आगे देखें, क्वेश्चन पूछ रहा है एमीटर का पाठ्यांक क्या होगा। एमीटर सबसे पहले तो पता होना चाहिए किसको मेजर करता है, तो करंट को मेजर करता है कि सर्किट के अंदर कितना करंट है ये बताइए। तो करंट को मेजर करने के लिए हम जानते हैं V equal I into R होता है। आर यहाँ पे दो रेजिस्टेंस लगे हुए हैं, तो पहले आर इक्विवेलेंट सोल्व करना पड़ेगा। इक्विवेलेंट की बात करें तो यहाँ पे सीरीज कॉम्बिनेशन है, जब इसको गौर से देखोगे तो ये कौन सा कॉम्बिनेशन है, सीरीज एट प्लस फोर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, आई इंटू ट्वेल्व। वी कितना है तो यहाँ पे सिक्स अप्लाई किया हुआ है। आई की बात कर रहा है तो कितना हो जाएगा, I equal six by twelve, यानी कितना हो जाएगा वन बाई टू, यानी जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। आंसर क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। नेक्स्ट देखें, the resistance of a bulb mark 220 volt 10 watt is, किसकी बात कर रहा है कि रेजिस्टेंस की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। तीन वैल्यू यहाँ पे आपको दी गई है, 242, 121, 4840। तो रेजिस्टेंस और पावर के बारे में कुछ ऐसी बात जानते हैं कि P इक्वल क्या होता है, आई स्क्वायर आर होता है, या I को V बाई आर की फॉर्म में लिखा जाए तो कुछ ऐसा लिख सकते हैं। यहाँ से क्या हो जाएगा, V स्क्वायर बाई आर हो जाएगा और यहाँ पे पावर हो जाएगा। पावर कितनी दी गई है, 10 वाट। यहाँ पे ये 10 है, इधर 220 का स्क्वायर और इधर क्या हो जाएगा आर। आर अननोन है, आर को जब सोल्व करेंगे तो कितना बन जाएगा, 220 स्क्वायर अपॉन हो जाएगा 10। यहाँ से आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, जब सोल्व करेंगे सेकंड वन आंसर जो है मैच कर जाएगा। नेक्स्ट देखें, एक किलो एक किलो वाट घंटा विद्युत ऊर्जा के बराबर है। ये अच्छा क्वेश्चन दिया हुआ है कि one kilo watt hour of electric energy is equal to electrical energy के इक्वल पूछ रहा है, यानी आंसर वाट में तो नहीं आना ना न्यूटन में आना है, आंसर इन दोनों के अंदर से ही होगा क्योंकि एनर्जी के जो यूनिट है या तो जूल या फिर अर्ग। सोल्व करके अगर देखें तो वन किलो वाट एनर्जी किसके इक्वल होती है कि किसी भी काम को अपन कर रहे हैं और उसको किस पावर के साथ किया जा रहा है, वन किलो वाट, और एक घंटे तक अगर करते हैं तो इस दौरान जो डिफाइन होने वाली एनर्जी है उसको अपन क्या नाम देते हैं, one kilo watt per hour, one kilo watt hour के ओर पढ़ा जाता है। यहां से देखें वन किलो को क्या लिखा जा सकता है, एक हजार वाट इंटू वन आवर को क्या लिखा जा सकता है, छत्तीस सौ सेकेंड। क्या इसको लिखा जा सकता है कि छत्तीस सौ इंटू एक हजार into watt into second, watt into second तो क्या होता है, जूल के इक्वल होता है। आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, thirty six into ten to power five joule. तो ऑप्शन देखोगे ऑप्शन मैच नहीं कर रहा, तो क्या किया जाए, टेन से डिवाइड कर दें, टेन से इंटू कर दें, आंसर मैच कर जाएगा three point six into ten to power six joule. Answer कौन सा हो जाएगा, फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट देखें, what is the maximum resistance which can be made by using five resistors each of one by five ohm. तो जहां पे कॉम्बिनेशन ऑफ रेजिस्टेंस पढ़ा जाता है वो दो तरीके का पढ़ा जाता है, एक तो आप पढ़ते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन, एक आप पढ़ते हैं पैरेलल कॉम्बिनेशन। सीरीज कॉम्बिनेशन कहां पे काम लेते हैं, जहां पे अपन इक्विवेलेंट को अगर डिफाइन करते हैं तो कुछ इस तरीके का अपन कहते हैं कि इस तरीके से डिफाइन किया जाएगा। पैरेलल कॉम्बिनेशन की बात करें तो वहां पे कुछ इस तरीके से डिफाइन करते हैं, one upon R equivalent plus one by R two, कुछ इस तरीके से। सीरीज और पैरेलल की डेफिनेशन के अंदर इस तरीके का कंसेप्ट डिजाइन हो जाता है कि जहां पे रेजिस्टेंस की वैल्यू को इंक्रीज करना हो, यानी आर इक्विवेलेंट जो है वो छोटे से भी छोटा आता है, पैरेलल के अंदर जो इक्विवेलेंट आता है वो बड़े से भी क्या आता है, यहाँ पर बड़े से बड़ा, यहाँ पर छोटे से छोटा। रेजिस्टेंस को कम करने के लिए पैरेलल काम लेते हैं, इंक्रीज करने के लिए सीरीज काम में लेते हैं। तो यहाँ पे क्या करना अपने को, मैक्सिमम यानी इंक्रीज करना, इंक्रीज करना यानी सबको किसमें जोड़ देंगे कि one by five plus one by five plus one by five, one by five और वन बाई फाइव सीरीज के अंदर कॉम्बिनेट करवा दोगे, आर इक्विवेलेंट सोल्व होके कितना आ जाएगा, फाइव बाई फाइव और वन ओम आंसर हो जाएगा कि मैक्सिमम जो है वन ओम का रेजिस्टेंस बनाया जा सकता है। नेक्स्ट देखें, electric current generator converts, electric generator जो होता है वो कौन सी एनर्जी को कौन सी एनर्जी में बदलता है, तो अच्छे से जानते हैं कि ये जनरेटर है जिसको डायनामो आप कह रहे हैं, इनपुट है, आउटपुट है। आउटपुट सिग्नल के रूप में आपको क्या मिल रहा है, वहां पे करंट मिल रहा है यानी इलेक्ट्रिकल एनर्जी मिल रही है। तो इनपुट में आपने क्या दिया होगा, मैकेनिकल एनर्जी को दिया होगा, यानी वो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। आंसर हो जाएगा सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, Earth wiring, earth wire is used in the electric instrument. तो अर्थ वायर क्यों लगाया जाता है, अच्छे से जानते हैं कि सेफ्टी, जो ड्रॉप लीकेज होता है, वोल्टेज ड्रॉप जो आपके पास कोई भी सर्किट में काम करते टाइम अगर ड्रॉप हो रहा है तो वो कहाँ पे चला जाए, अर्थ में चला जाए और आपका सर्किट जो है वो खराब ना हो, इस चीज से बचाने के लिए यानी सेफ्टी मेजर आपका आंसर हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट देखें, an electric sorry an electron enters a magnetic field at right angle to it as shown in figure, the direction of force acting on the electron will be. तो अच्छे से जानते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड लगाया हुआ है बी वेक्टर, आपने कहीं भी जिस भी डायरेक्शन के अंदर लगा रखा है, ये रहा आपके पास बी वेक्टर। इसके अंदर कोई भी चार्ज पार्टिकल हो क्यू, जब वो वी वेलोसिटी से इंटर करता है तो इस क्यू चार्ज पर एक फोर्स लगता है जिसे आप मैग्नेटिक फोर्स कहते हैं, जिसकी वैल्यू आप लिखते हैं with direction Q V vector cross B vector. Cross हो रहा है यानी अपन जानते हैं आंसर जो आएगा वो वी के भी परपेंडिकुलर आएगा, बी के भी परपेंडिकुलर आएगा, यानी एंगल बिटवीन एफ एम जो होगा वो वी के साथ इस तरीके से रिलेट करेगा और जो मैग्नेटिक फोर्स आएगा वो बी के साथ भी किस तरीके से रिलेट करेगा, कुछ इस तरीके से रिलेट करेगा, यानी दोनों के क्या होगा परपेंडिकुलर। तो ऑप्शन देखें कि इनटू द पेज और आउट ऑफ द पेज, तो जो प्लेन बना है इन दोनों के साथ बी और वी के साथ, इधर तो है बी, इधर है वी, प्लेन कौन सा है जैसा आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, ये कोई ना कोई प्लेन बना है। आंसर जो आएगा वो इस प्लेन के बाहर आएगा, या तो इस तरीके से होगा या फिर अंदर जाता हुआ होगा। अगर पॉजिटिव चार्ज होता है तो बाहर की ओर होता है, नेगेटिव चार्ज होता है तो अंदर की ओर होता है। इलेक्ट्रॉन के बारे में जानते हैं, ये तो नेगेटिव पार्टिकल है, इसलिए डायरेक्शन क्या हो जाएगी, इनटू द पेज, कागज के तल के अंदर की ओर। आपके पास आंसर कौन सा हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा। ये अपना फिजिक्स का पोर्शन जो है वो खत्म होता है। उम्मीद करता हूं कि लगभग सभी स्टूडेंट के 25 बाई 25 क्वेश्चन करेक्ट रहे होंगे। धन्यवाद।
Hello everyone, myself Kavita Rajpurohit. Today we will discuss about STSE SAT paper. Okay, हम देखने वाले हैं 26 नंबर क्वेश्चन से लेकर 50 नंबर क्वेश्चन तक। ये हमारा केमिस्ट्री का पार्ट रहेगा। ओके, तो देखिए केमिस्ट्री का जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो कुछ इस प्रकार है, मिक्सचर इज, यानी हमें पता करना है कि मिक्सचर कौन सा है। देखिए फर्स्ट है sodium chloride, second is sugar, third is brass and fourth is copper sulphate. Mixture meaning हमें यहाँ पे मिक्सचर को देखना है, तो हमें पता पड़ता है कि जो ब्रास है और वो कॉपर प्लस जिंक का क्या है बच्चों, मिक्सचर है। इसका मतलब यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या हो जाता है, करेक्ट हो जाता है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब देखिए हम, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
एक सेकंड देखिए 27 नंबर क्वेश्चन, 27 नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, metalloid among the following is, यानी हमें पता करना है कि मेटलॉइड कौन सी है। देखिए आयोडीन मेटलॉइड नहीं होती है, क्लोरीन भी नहीं है, ऑक्सीजन भी नहीं है, मेटलॉइड हमारे पास यहाँ पे जर्मेनियम है। मेटलॉइड यानी मेटल और नॉन मेटल जो होती है, मेटल और नॉन मेटल जो होती है उनके कैरेक्टर जैसे, यानी मेटल का कैरेक्टर भी हो सकता है, नॉन मेटल का कैरेक्टर भी हो सकता है। इस प्रकार के एलिमेंट को हम क्या बोलते हैं, मेटलॉइड, और जिसका आंसर जाता है जर्मेनियम। ओके, तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन जो है वो एकदम करेक्ट है। अब हम चलते हैं, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास example of emulsion. Okay, example of emulsion is, emulsion क्या होता है, लिक्विड लिक्विड जो फेज होगी वो क्या होगी, हमारी इमल्सन होगी। तो हम जानते हैं कि जो मिल्क है, मिल्क क्या होता है, एक इमल्सन होता है जिसमें फैट और, अ, वाटर क्या होते हैं, डिस्पर्स्ड होते हैं। फैट जो होती है वो डिस्पर्स होती है इन वाटर, इसलिए हमारा यहाँ पे आंसर क्या जाएगा, अ, मिल्क। आई होप आप लोगों को क्लियर हो गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कुछ इस प्रकार है, The suitable, uh, method for separation of a mixture of common salt and ammonium chloride is. Okay, ये क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन बार बार पूछा गया है, लास्ट ईयर क्वेश्चन में भी ये आया था। देखिए नमक एवं अमोनिया क्लोराइड के मिक्सचर के पृथक्करण की उपयुक्त विधि है, इसको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए हमारे पास क्या है, मान लीजिए एक बीकर है। ओके, इस बीकर में ये क्या है, यहाँ पे एन एच फोर सी एल के क्रिस्टल हैं। क्या है ये, अमोनियम क्लोराइड के क्रिस्टल्स हैं, और इसमें ये क्या है, एन ए सी एल, ये क्या है, एन ए सी एल। ओके, अब हमें क्या करना है, इसको सेपरेट करना है। इसको सेपरेट करने के लिए हम क्या करते हैं, यहाँ पे इसको हीट कर देते हैं सैंड बाथ पे। किस पे, सैंड बाथ पे क्या कर देंगे बच्चों, हम इसे मान लीजिए थोड़ा सा हीट कर दिया, तो क्या होता है, जो एन एच फोर सी एल यानी अमोनियम क्लोराइड के जो क्रिस्टल होंगे वो क्या करेंगे, वेपर में कन्वर्ट हो जाएँगे और इस बीकर को छोड़कर चले जाएँगे। इसका मतलब सॉलिड टू, इसका मतलब सॉलिड टू हमने क्या बना दिया, गैस फेज बना दी। इसका मतलब ये क्या होता है, सब्लिमेशन प्रोसेस होता है बच्चों। क्या होता है ये, सब्लिमेशन प्रोसेस होता है। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया कि यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या है, एकदम करेक्ट है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन 30 नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, pure compound among the following is, यानी हमें देखना है कि प्योर कंपाउंड कौन सा है। बच्चों मिक्सचर अलग होता है, कंपाउंड अलग होता है। हमें यहाँ पे कंपाउंड पूछा है तो प्योर कंपाउंड देखिए टिंचर आयोडीन कभी भी प्योर कंपाउंड नहीं होता है। इसमें देखिए अल्कोहल और आयोडीन मिक्स होता है, इसलिए तो मिक्सचर में चला गया। यहाँ पे देखिए एयर भी क्या है, मिक्सचर है बहुत सारी गैसेस का। यहाँ पे सोडा वाटर भी क्या है, एक मिक्सचर है, जबकि एच टू यानी हाइड्रोजन सल्फाइड क्या है, एक कंपाउंड है। इसका मतलब यहाँ पे डी ऑप्शन क्या हो जाता है, एकदम करेक्ट। ओके, आई होप आप लोग समझ रहे होंगे मेरी बात। अब हम चलते हैं 31 नंबर क्वेश्चन। 31 नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, the ratio of masses of atoms present in CO2 molecules. Very very important question है और ये क्वेश्चन इसी टाइप का क्वेश्चन बार बार पूछा जा चुका है। देखिए यहाँ पे पूछा है रेशियो ऑफ मासेज, यहाँ पे देखिए आप क्या है, हमें मास को देखना है, किसका मास है हमारे पास CO2, तो हमें देखना है कि यहाँ पे ये कार्बन है और यहाँ पे ये क्या है, ऑक्सीजन है, इसका हमें क्या देखना है, रेशियो। देखिए कार्बन का जो मास होता है वो हम लिखते हैं 12 और 1 ऑक्सीजन का मास कितना होता है 16, इसका मतलब 2 ऑक्सीजन का कितना हो जाएगा 32, यानी हमारे पास रेशियो आया है 12 रेशियो 32। इसको जब हम कट करते हैं तो यहाँ पे ये हो जाएगा 6 16 और इसे अगर हम सिंप्लीफाई करें तो ये हो जाएगा 3 रेशियो 8। इसका मीनिंग यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो गया, सेकंड। आई होप आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए 32 नंबर क्वेश्चन, 32 नंबर क्वेश्चन है हमारे पास, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है 32 नंबर क्वेश्चन। देखिए monoatomic molecule among the following is, monoatomic molecule. देखिए मोनोएटॉमिक यानी जिसके पास सिर्फ और सिर्फ एक ही एटम हो वो क्या होता है, मोनोएटॉमिक। देखिए हम बात करते हैं हाइड्रोजन तो स्टेबल फॉर्म होती है H2, हम बात करते हैं हीलियम तो स्टेबल फॉर्म है सिंगल एटम, ओके। हम बात करते हैं नाइट्रोजन तो स्टेबल फॉर्म होती है N2, और हम बात करते हैं क्लोरीन स्टेबल फॉर्म होती है Cl2। तो बताइए एक एटम किसमें है, तो हमें दिखाई दे रहा है एक एटम सिर्फ और सिर्फ किसमें है बच्चों, हीलियम में है। इसका मतलब यहाँ पे आंसर क्या जाएगा, सेकंड। ओके, अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन इस प्रकार है, the molecular formula of calcium phosphate. Calcium phosphate का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला देखना है तो हम देखते हैं कैल्शियम जो होता है वो प्लस टू में होता है और जो फॉस्फेट आयन होता है वो P O four minus three होता है। और जब वैलेंसी हमारे पास डिफरेंट आती है तो हम क्या करते हैं, इस प्रकार से आ, कुछ इन टर्म्स को लिखते हैं। तो देखिए कैल्शियम आ गया हमारे पास, ओके। अब इस थ्री को हमें इधर लाना है तो थ्री यहाँ आ जाएगा, बचा क्या हमारे पास PO4, क्या बचा PO4, और ये टू चला जाएगा PO4 की तरफ, यानी हमारे पास ये फॉर्मूला बनेगा C A three P O four two, यानी यहाँ पे ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा बच्चों, फोर्थ ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन हमारे पास थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, ओके। देखिए Number of molecules present in 1.8 gram of water is, देखिए हमें क्या निकालना है, सबसे पहले मॉलिक्यूल निकालना है। क्या निकालना है? मॉलिक्यूल। बच्चों मॉलिक्यूल निकालने के लिए सबसे पहले हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा नंबर ऑफ मोल, यानी हमें देखना है कि मोल कितना होता है। देखिए मोल कितना होगा इस 1.8 ग्राम में। मोल निकालने का बच्चों फॉर्मूला होता है गिवन ग्राम जो भी है उसको आप रख दो और डिवाइड कर दो उसको, अ, मॉलिक्यूलर मास से। एच टू ओ का मॉलिक्यूलर मास होता है 18, तो इससे हमारे पास क्या आ जाएगा, मोल आ जाएगा, और यहाँ से मोल का आंसर आएगा 0.1। क्या आ जाएगा बच्चों, 0.1 आंसर आ गया मोल का। अब देखिए हमें निकालना है मॉलिक्यूल, तो मॉलिक्यूल का फॉर्मूला होता है कि जो भी मोल आया है, कितना मोल आया है 0.1, तो इसको यहाँ रखो और उसके बाद इसको आवोगाद्रो नंबर से क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो। यानी मैंने क्या कर दिया, आवोगाद्रो नंबर से मल्टीप्लाई कर दिया। तो जैसे ही हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो देखिए ये आंसर हो जाएगा हमारा one into six point zero two two into ten to the power twenty three, क्योंकि ये पॉइंट है तो इधर शिफ्ट हो जाएगा और फाइनली आंसर क्या हो जाएगा 22। देखिए six point zero two two into ten to the power twenty two, यानी यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या एकदम करेक्ट है। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों को दिखाई दे रहा है maximum number of electrons present in N shell of an atom. देखिए इस क्वेश्चन में पूछा है मैक्सिमम, और मैक्सिमम पे आप लोगों को क्या करना है, फोकस करना है। क्या है, maximum number of electron present in N shell. देखिए सबसे पहले हम देखते हैं सेल कौन कौन से होते हैं, K L M and N, यानी यहाँ पे first second third and fourth shell हमारे पास आ रहा है। कौन सा आ रहा है, फोर्थ सेल। तो हमें यहाँ पे फोर्थ सेल पे क्या करना है बच्चों, फोकस करना है। यानी यहाँ पे जो मेन क्वांटम नंबर होगा वो क्या होना चाहिए, 4। तो हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कुछ इस प्रकार लिखते हैं, one S two S two P three S three P four S three D four P. Okay, फिर हम लिखते हैं five S four D five P, और फिर हम लिखते हैं six S four F five D six P. अब देखिए हमें एन सेल की बात करनी है। एन सेल यानी कौन सा, फोर्थ सेल। कौन सा सेल, फोर्थ सेल। तो देखिए जहां जहां फोर आ रहा है आगे उसको हमें काउंट करना है। ये फोर नहीं है, ये फोर नहीं है, ये भी फोर नहीं है, फोर नहीं है, नहीं है। देखिए एक रहा, ये रहा फोर, ये हमारे पास फोर है, ये हमारे पास फोर है, और ये हमारे पास क्या है बच्चों, फोर है। देखिए देखिए एस में कितना इलेक्ट्रॉन रह सकता है, टू। देखिए ये फोर, डी में कितना इलेक्ट्रॉन रह सकता है, टेन। देखिए पी में कितना रह सकता है, सिक्स मैक्सिमम। एफ में कितना रह सकता है, फोर्टीन। जब सब इलेक्ट्रॉन्स को हम काउंट करते हैं तो देखिए सिक्स फोर कितना हो जाएगा, टेन, और टू ट्वेल्व, तो क्या आ गया 32। यानी हमारे पास maximum, maximum number of electrons in N shell कितना आंसर आ जाएगा बच्चों 32। यानी यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है वो एकदम क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। तो आप लोग समझ गए होंगे 35 नंबर क्वेश्चन को भी। चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Valency of fluorine, valency of fluorine is, देखिए बच्चों बड़ा ही आसान है। सबसे पहले फ्लोरीन का क्या लिखेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो हम टू सेवन लिखते हैं, आउटर मोस्ट में 8 करना है तो इसको 1 इलेक्ट्रॉन गेन करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा, 1 इलेक्ट्रॉन गेन, और इसे ही क्या बोलते हैं, वैलेंसी। तो 1 इलेक्ट्रॉन की बात हो रही है तो यहाँ पे आंसर क्या जाएगा, फर्स्ट। चलिए अब हम अगला, अगला क्वेश्चन देखते हैं, 37 नंबर क्वेश्चन। देखिए 37 नंबर क्वेश्चन है, the number of proton and neutron in tritium are respectively. देखिए सबसे पहले देखिए क्या लिखा हुआ है, ट्राइट्रियम। ट्राइटियम होता है वन एस थ्री, क्या होता है, वन एस थ्री। हमें पूछा जा रहा है नंबर ऑफ प्रोटॉन। प्रोटॉन क्या होते हैं, जो यहाँ पे नंबर है उसे हम क्या बोलते हैं, प्रोटॉन, क्योंकि यही हमें जेड डिनोट करता है। तो प्रोटॉन का नंबर तो आ गया 1, जबकि हमें न्यूट्रॉन का नंबर कैलकुलेट करना है। कैलकुलेट कैसे करेंगे न्यूट्रॉन का नंबर, कि जो भी एटॉमिक मास है उसमें से माइनस कर दो एटॉमिक नंबर को, यानी थ्री माइनस वन करेंगे तो बच्चों क्या आंसर आ जाएगा 2। यानी यहाँ पे हमारा आंसर आ रहा है 1 2। 1 2 कहाँ पे है, ये रहा बी ऑप्शन में, यानी हमारा सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, एकदम एक्यूरेट हो जाएगा। चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन है पेयर्स ऑफ, अ, आइसोबार। हमें क्या देखना है कि कौन है जो आइसोबार है, ऐसे एलिमेंट्स को पहचानना है। देखिए सबसे पहले आइसोबार को देखिए। आइसोबार्स क्या होते हैं, जिनमें एटॉमिक मास या वेट जो भी आप बोलें वो क्या रहे, इक्वल रहे, उसे क्या बोलते हैं, आइसोबार बोलते हैं, जबकि एटॉमिक नंबर डिफरेंट होएगा। देखिए हमें ऊपर वाली टर्म, हमें ऊपर वाली टर्म क्या डिनोट करती है, एटॉमिक मास या एटॉमिक वेट। तो देखिए ऊपर वाली टर्म क्या हो जानी चाहिए, इक्वल हो जानी चाहिए, यानी सेम हो जानी चाहिए, उसे ही क्या बोलते हैं, आइसोबार। तो किसी भी ऑप्शन में ऊपर वाली टर्म सेम नहीं है, सिर्फ हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है जो है फोर्थ ऑप्शन। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 39 नंबर क्वेश्चन है, an example of double displacement reaction is, यानी हमें देखना है डबल डिस्प्लेसमेंट किसमें हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे सिंगल डिस्प्लेसमेंट है, यहाँ पे डिकम्पोजिशन है और यहाँ पे हाइड्रोकार्बन की रिएक्शन आ गई, लेकिन डबल डिस्प्लेसमेंट देख सकते हैं, ये बेरियम इसको क्या कर रहा है, रिप्लेस कर रहा है और सोडियम इसको कर रहा है। इसका मतलब यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट। एनसीईआरटी की सीधी रिएक्शन थी ये। चलिए अगला क्वेश्चन 40 नंबर क्वेश्चन, देखिए एक रिएक्शन दी हुई है आप लोगों को, इस रिएक्शन में आप लोगों को पता करना है कि इस रिएक्शन का टाइप क्या है, टाइप ऑफ रिएक्शन। तो बड़ा ही आसान सा है, आ, दो आप लोगों को रिएक्टेंट दिखाई दे रहे हैं, उससे सिंगल क्या बन रहा है, प्रोडक्ट बन रहा है, इसका मतलब ये कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट। चलिए 42 number question, sorry 41 number question, correct statement about the following reaction is, यानी हमें देखना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है। एक रिएक्शन दी हुई M N O two plus H C L, M N C L two plus H two O plus C L two. देखिए इस रिएक्शन में हमें देखना है कि एक्चुअल में हो क्या रहा है, ऑक्सीडेशन किसका हो रहा है और रिडक्शन किसका हो रहा है। तो हम देखते हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ देखते हैं, देखिए ऑक्सीडेशन नंबर से सोल्व करते हैं। एम एन ओ टू से क्या बन रहा है बच्चों, एम एन सी एल टू बन रहा है, ठीक है, ये हमने पहचान लिया। यहाँ पे हमें एच टू ओ को याद नहीं करना है, हमें देखना है एच सी एल से क्या बन रहा है, सी एल टू, सी एल से क्या बन रहा है, सी एल टू। अब देखिए हम ऑक्सीडेशन नंबर से अगर देखें तो यहाँ पे देखिए इस मैग्नीज का ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो जाएगा, इक्वल में जीरो करें तो x क्या आ जाएगा, प्लस का फोर, यानी यहाँ पे मैग्नीज प्लस फोर में है, जबकि यहाँ पे मैग्नीज जो है वो बच्चों किसमें है, प्लस टू में, यानी प्लस फोर से प्लस टू में यहाँ पे हम मैग्नीज को देख रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, रिडक्शन, यानी यहाँ पे एम एन ओ टू क्या हो रहा है, रिड्यूस्ड हो रहा है, क्या हो रहा है, रिड्यूस। तो यहाँ पे देखिए M N O two is getting reduction, यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा, एक सेकंड एक सेकंड, एम एन ओ टू क्या हो रहा है बच्चों, रिड्यूस हो रहा है, प्लस फोर से कहाँ जा रहा है, प्लस टू की तरफ जा रहा है, प्लस फोर से प्लस टू की तरफ जा रहा है, इसका मतलब रिडक्शन होगा। तो M N O two is getting reduce, यानी यहाँ पे जो बी ऑप्शन है वो क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट हो जाएगा। M N O two is getting reduce, क्योंकि प्लस टू से प्लस फोर की तरफ जब जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, रिडक्शन बोलते हैं। जबकि देखिए एच सी एल क्या हो रहा है, रिड्यूस हो रहा है, गलत है। जबकि आप देख, देख सकते हैं M N C L two, M N O two, M N O two oxidise थोड़ी हो रहा है, देखिए नहीं। चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारे पास 42 नंबर क्वेश्चन, ठीक है। 42 नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, lead nitrate heat lead oxide plus X and Y. हमें देखना है कि एक्स और वाई कौन सा प्रोडक्ट है। देखिए लेड नाइट्रेट क्या होता है, P B N O three two, क्या होता है, P B N O three two. जब हम इसको हीट करते हैं, ये हीट का साइन है, जैसे हम इसको हीट करेंगे तो ये लेड ऑक्साइड बनाएगा और उसके साथ इंपॉर्टेंट यही पूछा एक्स और वाई क्या होगा, तो वो एक्स और वाई होता है एन ओ टू और ओ टू, यानी ऑक्सीजन और एन ओ टू रिलीज होती है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन रिलीज होती है। तो आप देख सकते हैं nitrogen and night oxygen and nitrogen dioxide.
तो देखिए कहाँ पे ये फर्स्ट ऑप्शन क्या है हमारा, गलत है। सेकंड ऑप्शन ये भी गलत है। थर्ड ऑप्शन देखिए नाइट्रोजन डाइऑक्साइड एंड ऑक्सीजन, यानी यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा एकदम correct, oxygen and nitrogen dioxide. चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है 43 number question, plaster of Paris. देखिए बड़ा ही आसान सा क्वेश्चन था, प्लास्टर ऑफ पेरिस सब जानते हैं, जिप्सम से क्या बनता है, plaster of Paris. Two S two तो क्या होता है बच्चों, जिप्सम होता है, जबकि इसको हीट करते हैं तो यहाँ पे C S O four dot half S two बन जाता है। इस हाफ एस टू को ही क्या बोलते हैं हम, प्लास्टर ऑफ पेरिस, यानी जहां पे हाफ एस टू है वो अपना क्या हो जाएगा आंसर, यानी ए ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे एकदम करेक्ट। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आएगा हमारा 44 नंबर क्वेश्चन, कुछ इस प्रकार है। देखिए dry slaked lime plus chlorine, ठीक है, उसके बाद में एक्स हमें बताना है। देखिए सबसे पहले पता होना चाहिए कि जो ड्राई स्लेक्ट लाइम होता है क्या होता है बच्चों, जो स्लेक्ट लाइम होता है वही क्या होता है, ड्राई स्लेक्ट लाइम होता है। ये कंफ्यूज करने के लिए दिया गया था। इसी को कैल्शियम हाइड्रोक्साइड को ही क्या बोलते हैं, ड्राई स्लेक्ट लाइम बोलते हैं। इसकी रिएक्शन जब हम क्लोरीन के साथ करवाते हैं तो सब जानते हैं ब्लीचिंग पाउडर बनेगा C A O C L two. क्या बनेगा, ब्लीचिंग पाउडर C A O C L two, यानी यहाँ पे क्या हो जाएगा C A O C L two, यानी थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, 45 number question, substance having basic pH value. देखिए बेस देखना था, देखिए गैस्ट्रिक जूस में क्या होता है, एसिड होता है। देखिए उसके बाद में लेमन जूस भी क्या होता है, एसिड। जो प्योर वाटर होता है वो न्यूट्रल होता है, जबकि मिल्क ऑफ मैग्नीशिया यानी एम जी ओ एच का होल ट्वाइस, इसकी पीएच होती है 10, जो क्या होता है बेसिक, यानी यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा एकदम करेक्ट। चलिए 46 number question, which gas is liberated at anode in the chlor alkali process. Chlor alkali process क्या होती है, हमने NaCl ले लिया, उसके साथ क्या ले लिया बच्चों, H2O। क्या ले लिया, H2O। जैसे हम इसकी रिएक्शन करवाते हैं तो हमें मिलता है NaOH plus H2 plus Cl2। ये जो H2 होता है वो हमें मिलता है एट कैथोड। कहाँ मिलता है, कैथोड, जबकि Cl2 मिलता है एट एनोड, यानी यहाँ पे ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, Cl2, B option correct है। चलिए अब हम देखते हैं अगला question, 47 number question, electronic configuration of magnesium. Electronic configuration of magnesium. देखिए मैग्नीशियम आता है 12 नंबर पे तो हो जाएगा 282, यानी यहाँ पे 282, थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा करेक्ट। चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Cinnabar is an ore, cinnabar is an ore. देखिए सिनेबार क्या होता है, जब मरकरी के साथ सल्फर आ जाती है, क्या आ जाती है मरकरी के साथ सल्फर, तो इस प्रकार का जो ओर होता है इस ओर को हम क्या कहते हैं, सिनेबार। क्या कहते हैं बच्चों, सिनेबार कहते हैं। यानी जो मरकरी का सल्फर ओर होगा, यानी यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब हम चलते हैं 49 नंबर क्वेश्चन की तरफ। 49 नंबर क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, एम्फोटेरिक ऑक्साइड इज। देखिए एम्फोटेरिक ऑक्साइड की हमने एक सीरीज याद कर रखी थी जिसमें हमने देखा था कि जो A L two O three होता है वो क्या होता है, एक एम्फोटेरिक ऑक्साइड होता है। यानी यहाँ पे सीधा मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन था, यहाँ पे हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। यानी आप लोगों ने देख लिया 49 नंबर क्वेश्चन। अब है लास्ट क्वेश्चन जो है 50 number question, chemical equation of thermite reaction. देखिए थर्माइट रिएक्शन क्या होती है, ध्यान रखना, जब हम F E two O three की रिएक्शन करवाते हैं एल्यूमिनियम के साथ, तब यहाँ से ऑक्सीजन क्या हो जाती है, रिमूव हो जाती है, और जिससे हमें मिलता है A L two O three. क्या मिलता है हमें, A L two O three. इसे ही हम क्या बोलते हैं, थर्माइट प्रोसेस बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चों, थर्माइट प्रोसेस बोलते हैं। I hope आप लोगों को सारे के सारे क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो यहाँ पे हमारा जो केमिस्ट्री का पोर्शन होता है वो कंप्लीट हो जाता है। I hope आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you for watching.
Hello everyone, myself Nikita Sabu. आज हम STSE SAT का पेपर डिस्कस करेंगे। मेरा जो पोर्शन रहेगा वो बायोलॉजी का पोर्शन है, जहाँ क्वेश्चन नंबर 51 से 70 तक बायोलॉजी का पोर्शन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Question number 51, who propounded the cell theory? तो सेल थ्योरी जो है, जैसे ऑप्शन है Schleiden, Schwann, both and none of the above. तो स्लाइडेन और श्वान दोनों ने मिलकर सेल थ्योरी को प्रपोज किया था। तो यहाँ पे आंसर जो जाएगा वो जाएगा बोथ, ठीक है, क्योंकि स्लाइडेन जो है उन्होंने भी पहले स्टार्ट किया था और उसके बाद श्वान ने भी अपना थ्योरी प्रपोज किया था, दोनों ने फिर मिलाकर एक कॉमन सेल थ्योरी जो है वो प्रपोज की थी, इसलिए यहाँ पे आंसर होएगा थर्ड, ठीक है। Next question, the plant cell wall is mainly made up of. जैसे कि हम जानते हैं कि प्लांट में सेल वॉल प्रेजेंट होती है, ठीक है, प्रोटेक्टिव लेयर होती है। ये प्लांट सेल में मेनली जो है वो सेल्यूलोज से मिलकर बनी हुई होती है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन जो है वो है second, protein, fat, muramic acid is not correct, cellulose जो ऑप्शन है ये करेक्ट है, ठीक है। The next question, the functional segment of DNA is called. देखो इसमें जो ऑप्शंस है वो है जीनोम, जीन, क्रोमेटिन, क्रोमोसोम। तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा जीन। क्यों? क्योंकि जो डीएनए है वो हमारा जेनेटिक मटेरियल है, वो हम, अ, उसमें जो हमारी सारी इंफॉर्मेशन है, हमारे बॉडी के सारे फंक्शंस कैसे रेगुलेट होंगे, स्टोर रहती है। अब उसमें भी जो फंक्शनल सेगमेंट है, जो पर्टिकुलर फंक्शन को रेगुलेट करता है, वो होता है जीन। सो यहाँ पे आंसर होगा the functional segment of DNA is gene, ठीक है। Now next question, Which of the following cell organelle has its own DNA? तो इसमें पूछा गया है कि कौन सा ऐसा सेल ऑर्गेनल है जैसे सेल के पास खुद का डीएनए तो होता ही है जो कि न्यूक्लियस में होता है, बट अलग-अलग सेल ऑर्गेनल्स प्रेजेंट है, ठीक है। अब उसमें कौन सा ऐसा सेल ऑर्गेनल है जिसके पास खुद का अपना डीएनए प्रेजेंट होता है? तो यहाँ पे है lysosome, plastid, endoplasmic reticulum, Golgi apparatus. तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सेकंड, प्लास्टिड, ठीक है। प्लास्टिड के पास खुद का डीएनए, खुद के 70 एज राइबोसोम्स होते हैं, ठीक है। Now next question 55, the main gas responsible for global warming, correct answer CO2, ठीक है। ग्लोबल वार्मिंग में क्या होता है, अर्थ का टेम्परेचर कॉन्टिन्यूअसली राइज होता रहता है, ठीक है। तो उसको राइज करने के लिए कौन सी गैसेस इन्वॉल्व होती है, कौन सी गैसेस मेन रोल प्ले करती है, तो इसमें कार्बन डाइऑक्साइड ग्लोबल वार्मिंग के लिए मेन गैसेस जो रिस्पॉन्सिबल है for green house effect and global warming. Next question, which of the following is a plant hormone? So बहुत ही इजी क्वेश्चन, ठीक है। इसमें इंसुलिन, एस्ट्रोजन, थायरॉक्सिन, ये हार्मोन ह्यूमन में सिक्रीट होते हैं, ठीक है। तो इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट है, cytokinin is a plant hormone which stimulates cell division. Okay, तो फोर्थ ऑप्शन इसका करेक्ट रहेगा। 57, on which plant did Mendel conduct hybridization experiments? So बहुत इजी क्वेश्चन। मेंडल ने जो अपने एक्सपेरिमेंट्स किए थे, जो मेंडल ने क्रॉस करवाए थे, वो क्रॉस के लिए उसने कौन सा प्लांट लिया था? तो हम सबको पता है कि उसने पी जो है वो लिया था, पाइसम सटाइवम पी उसने अपने हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट में इसी पे ही अपने हाइब्रिडाइजेशन एक्सपेरिमेंट्स को कंडक्ट किया था। So third option is correct here. Question number 58, the xylem in plants are responsible for. So xylem क्या है? कंडक्टिंग टिश्यूज है, है ना। ये क्या करते हैं? ट्रांसपोर्ट करते हैं वाटर को एंड मिनरल्स को। सो रूट से वाटर एंड मिनरल्स को लीफ तक, मतलब पूरे प्लांट तक, रूट से पूरे प्लांट तक जो सप्लाई करते हैं वो होते हैं जाइलम। सो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो है सेकंड, ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर, ठीक है। Now next question, question number 59, Ganga action plan started in 1985। Ganga action plan क्यों स्टार्ट किया गया था? गंगा को क्लीन करने के लिए, ठीक है। सो ये कब स्टार्ट किया गया था, इसका कब इनिशिएटिव लिया गया था? तो 1985 में इसको स्टार्ट किया गया था, इस प्लान को 1985 में स्टार्ट किया गया था। So correct option is 1985।
60, how many people sacrifice to save trees in Khejarli village in 1731? तो हम सभी जानते हैं कि अमृता देवी ने जो सेक्रीफाइस किया था, जब, अ, उन्होंने जो भी राजा था और वो जब भी पेड़ों को काटने आया था, तो जो उन्होंने रोल प्ले किया था वहां पे क्या कि वो पेड़ों के चिपक गई थी, ठीक है। उनके साथ बहुत सारे और भी लोग थे जो उसी गांव से बिलोंग करते हैं, तो वो भी सब पेड़ों के चिपके हुए थे, ठीक है। तो उनके साथ उन्होंने क्या किया था, पेड़ों को काटा था और उनके साथ वो लोग भी कट गए थे। सो कितने लोगों ने, आपसे पूछा गया कितने लोगों ने इसमें सेक्रीफाइस किया था, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 363। 363 वहां पे लोग थे जिन्होंने उस वक्त सेक्रीफाइस किया था, ठीक है। Next, number of chambers in the heart of fishes are, कितने चैम्बर्स होते हैं फिशेस में? फिशेस के हार्ट में दो चैम्बर होते हैं, एक एट्रियम होता है, एक वेंट्रिकल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा सेकंड। ऐसा होता है कि भाई एक एट्रियम है, एक वेंट्रिकल है, तो एक एट्रियम है, एक वेंट्रिकल है, ठीक है। तो फिश का हार्ट बहुत ही सिंपल, दो चैम्बर होते हैं इसके हार्ट में। Next, in a food chain amount of energy in subsequent trophic levels, मतलब आपसे पूछा गया है कि हम फूड चेन में जब जा रहे हैं फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल से सेकंड, फिर थर्ड, फिर फोर्थ, जैसे जैसे हम ट्रॉफिक लेवल में जाते जा रहे हैं, मतलब उस टाइम पे एनर्जी डिक्रीज हो रही है, इंक्रीज हो रही है, सेम रह रही है, क्या हो रहा है? तो हमको पता है 10% लॉ हमको पता है क्या होता है, जब भी फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल से सेकंड ट्रॉफिक लेवल में एनर्जी जाती है तो 10% एनर्जी ही आगे जाती है, फिर यहां पे जो एनर्जी होगी उसका 10% आगे जाएगा, ठीक है। तो फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल में अगर एनर्जी 1000 जूल प्रेजेंट है तो केवल इसका 10% आगे जाएगा, 100 joule energy next trophic level पे होगी, ठीक है। तो यहाँ पे कॉन्टिन्यूअसली एनर्जी जो है वो डिक्रीज होती रहती है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन होगा डिक्रीज। क्लियर है? Next question number 63 is functional segments of DNA are called. ये रिपीटेड क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन हम देख चुके हैं पहले भी, ठीक है, रिपीटेड क्वेश्चन है, यहाँ पे भी आंसर वही रहेगा, genes. Functional segments of DNA, हमसे पहले भी ये पूछा था कि फंक्शनल सेगमेंट्स कौन से हैं, तो जीन होते हैं फंक्शनल सेगमेंट्स डीएनए के, ठीक है। Next question, Causative organism of sleeping sickness is, sleeping sickness एक डिजीज है जिसको एक प्रोटोजोआ कॉज करता है जिसका नाम है Trypanosoma. So correct answer is 4, Trypanosoma. Next, an example of non infectious disease is, non infectious disease क्या होती है? जो पर्सन से पर्सन, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट नहीं होती है, इसलिए इनको नॉन इन्फेक्शियस डिजीज बोलते हैं, क्योंकि एक पर्सन से दूसरे पर्सन में ट्रांसमिट नहीं हो सकते। अब यहाँ पे देखेंगे high blood pressure, AIDS, common cold, anthrax. AIDS infectious disease है, common cold again infectious, anthrax again infectious, but high blood pressure ये नॉन इन्फेक्शियस है, ये पर्सन के इंटरनली कुछ प्रॉब्लम होने से उसको हाई ब्लड प्रेशर रह रहा है, ठीक है। सो ये एक पर्सन किसी दूसरे पर्सन को ट्रांसमिट नहीं कर सकता। So correct option is high blood pressure. Clear है? Next question, how many daughter cells are produced by one mother cell after meiosis? बहुत इजी क्वेश्चन। मियोसिस में होता क्या? मियोसिस को हम बोलते हैं रिडक्शनल डिवीजन। उसमें क्या होता है? उसमें जब हम मियोसिस 1 एंड मियोसिस सेकेंड, ठीक है, दो फेजेस होती हैं, मियोसिस 1 मियोसिस सेकेंड। तो यहाँ पे एक मदर सेल से अगर हम स्टार्ट करते हैं तो इससे बनती है दो सेल, और ये है मियोसिस 1, और यहाँ पे फिर बनती है 4 सेल, ये है मियोसिस सेकेंड, ठीक है। तो कंप्लीट मियोसिस यहां से यहां तक है, ठीक है। यहां से स्टार्ट हुआ, ये मदर सेल है और ये डॉटर सेल है, ठीक है। तो यहां पे एट लास्ट कितनी डॉटर सेल्स बनी? 4, ठीक है। क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है और जो सेल बनती है वो होती है एक मदर सेल से 4 डॉटर सेल्स यहाँ पे बनती है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 4। क्लियर है? नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी रिपीटेड क्वेश्चन है बट इसमें ऑप्शन चेंज किया है। वहां पे ऑप्शन प्लास्टिड था ना, यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया किया है, ठीक है। सो अब वापस से वही क्वेश्चन है, कौन सा ऐसा सेल ऑर्गेनल है जिसमें खुद का डीएनए होता है? सो, यहाँ पे आंसर आएगा माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया एंड प्लास्टिड्स, ये ऐसे ऑर्गेनल हैं, ऐसे सेल ऑर्गेनल हैं जिनके पास खुद का डीएनए और खुद के राइबोसोम्स होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पहले आ चुका है ये क्वेश्चन, वहां पे प्लास्टिड था, अब यहाँ पे माइटोकॉन्ड्रिया है, तो करेक्ट ऑप्शन माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है।
Next question, question number 68, the animal in which sex is not genetically determined is. देखो जो सेक्स डिटर्मिनेशन होता है वो अलग-अलग तरीके से हो सकता है, जेनेटिकली होता है, एनवायरमेंटल फैक्टर्स से होता है, टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है। सो, यहाँ पे ह्यूमन, फ्रॉग, फिश, इनमें जेनेटिकली होता है, ठीक है। कुछ फिशेस ऐसी हैं जिनमें नहीं होता है, बट मोस्टली में जेनेटिकली होता है। स्नेल जो है ये अपनी लाइफ साइकिल में किसी एक पॉइंट पे, किसी भी एक पॉइंट पे ये अपना सेक्स जो है वो चेंज कर सकता है, मेल से फीमेल या फीमेल से मेल। तो यहाँ पे जो करेक्ट, ये जेनेटिकली डिटरमाइन नहीं होता है, सेक्स डिटर्मिनेशन यहाँ पे जेनेटिकली डिटरमाइन नहीं होता है, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन रहेगा थर्ड, स्नेल। क्लियर है? Next question number 69, pair of organs which is example of analogous organs is. Analogous organ क्या होते हैं? जिनका एनाटॉमी जो है वो डिफरेंट रहता है, बट उनका फंक्शन जो है वो कॉमन फंक्शन को परफॉर्म करते हैं। मतलब उनकी स्ट्रक्चर जो है उन ऑर्गन्स की वो डिफरेंट होएगी, बट वो कॉमन फंक्शन को परफॉर्म करेंगे, ठीक है। उन ऑर्गन्स को हम बोलते हैं एनालॉगस ऑर्गन्स, ठीक है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन है वो करेक्ट रहेगा option number second, wings of birds and butterfly. बाकी ये सब होमोलोगस है, जो तीनों ऑप्शन रह गए हैं वो होमोलोगस है, और ये है एनालॉगस ऑर्गन। क्या है इसमें? Wings of bird and butterfly की स्ट्रक्चर बिल्कुल डिफरेंट होती है, बट इनका काम क्या है, ये कॉमन फंक्शन परफॉर्म कर रहे हैं फ्लाई करने का, ठीक है। तो दोनों का रोल क्या है फ्लाइंग में, तो इसलिए करेक्ट ऑप्शन है wings of birds and butterfly. Next question and last question is filtration unit in kidney is called. Kidney जो है हमको पता है हमारे ब्लड को प्योरीफाई करती है, ब्लड में जो भी नाइट्रोजनस वेस्ट है उनको प्योरीफाई करती है। तो प्योरीफाई करने के लिए जो यूनिट्स इसमें प्रेजेंट होती हैं, बहुत सारी यूनिट्स जो एक किडनी में प्रेजेंट है, जो फिल्ट्रेशन का जो वर्क है वो परफॉर्म कर रही है, वो फंक्शन परफॉर्म कर रही है, वो होती है नेफ्रॉन, ठीक है। न्यूरॉन हमको पता है नर्वस सिस्टम की है, यूरिनरी ब्लैडर स्टोर करके रखता है यूरिन को, और यूरेटर उसको जो यूरिन जो किडनी में बना है उसको लेकर आता है यूरिनरी ब्लैडर तक। सो फिल्ट्रेशन का जो वर्क है वो परफॉर्म करती है नेफ्रॉन। सो यहाँ पे हमारा बायोलॉजी का पोर्शन फिनिश होता है। आई होप कि आप सबको समझ आया होगा सॉल्यूशन, आपको बहुत इजी पेपर था, सबको समझ आया होगा solution. Thank you, thank you so much.